नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम जानेंगे Bihar में अगले साल होने वाले बिहार पंचायत चुनाव में नीतीश सरकार किन किन चीजों में बदलाव करने पर विचार कर रही है। Bihar में विधानसभा चुनाव होने के बाद से एक बार फिर से Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर सुगबुगाहट तेज हो गई है। Bihar में अगले साल होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर यह कहा जा रहा है कि इस साल बैलेट पेपर की जगह EVM से चुनाव कराए जाने पर विचार किया जा सकता है। वहीं अभी प्रदेश में कितने चरण में चुनाव होंगे इसको लेकर भी कोई स्पष्ट संकेत नहीं मिल रहे हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि मार्च से लेकर मई तक में नौ चरणों में चुनाव होने की बात कही जा रही है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार यह संभावना जताई जा रही है कि Bihar में 2021 में इस साल दलगत आधारित चुनाव कराया जा सकता है। अगर प्रदेश में पंचायत चुनाव दलगत होता है तो प्रदेश में सभी राजनीतिक पार्टियां अपने अपने सिंबल पर अपने उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतारेगी, जैसा कि हम लोकसभा और विधानसभा चुनाव में देखते आए हैं। हालांकि बिहार पंचायत चुनाव को लेकर इस तरह की अटकलें पहले भी लगाई जाती रही हैं। हालांकि अभी इस पर आखिरी निर्णय सीएम नीतीश कुमार को लेना है कि Bihar में किस तरह से चुनाव कराया जाए। बताया जा रहा है कि राजस्थान और एमपी की तरह Bihar में भी BJP पंचायत चुनाव कराने की तैयारी में है। आपको बता दें कि Bihar में इस बार BJP दूसरी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर सामने आई है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि BJP Bihar में पंचायत चुनाव पार्टी के आधार पर कराना चाहती है। हालांकि इस सभी चीजों का अंतिम फैसला नीतीश कैबिनेट को लेना है। बताया तो यह भी जा रहा है कि जेपी नड्डा ने BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद BJP पीपीटी यानी कि पंचायत टू पार्लियामेंट फार्मूले पर विचार कर रही है। इसी का नतीजा था कि पहले मध्य प्रदेश और राजस्थान में पार्टी स्तर पर चुनाव होते हुए देखा गया। Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर चुनाव आयोग में सुगबुगाहट तेज हो गई है। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों के प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों को पत्र लिखकर चुनाव की संभावित तारीखों को लेकर सुझाव मांगा है। इसके साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग ने दो सप्ताह के अंदर ही सभी जरूरी जानकारियां देने की हिदायत भी दी है। बताया जा रहा है कि अगले साल मार्च से लेकर मई तक Bihar में पंचायत चुनाव संपन्न होने की बात कही जा रही है। Bihar में इस बार EVM के माध्यम से चुनाव कराने की भी बात कही जा रही है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायती राज विभाग को EVM के माध्यम से चुनाव कराने का प्रस्ताव भेजा है, जिसमें तर्क दिया है कि EVM से चुनाव कराने से अधिक पारदर्शिता बनी रहेगी, मतगणना विसंगतियों की जांच होगी और धांधली की भी संभावना कम होगी। इधर पंचायती राज विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव अमृत लाल मीणा ने बताया कि हमें SEC से प्रस्ताव मिला है और इस पर विचार किया जा रहा है। state election commission इस बार विधानसभा और संसदीय चुनावों की तरह पंचायत चुनाव में भी विभाग की वेबसाइट पर उम्मीदवारों के नामांकन पत्र दाखिल करने समेत उम्मीदवारों की आय, संपत्ति और व्यक्तिगत प्रोफाइल का विवरण अपलोड करने पर विचार कर रहा है। कहा जा रहा है कि इससे लोगों की जनप्रतिनिधियों और उम्मीदवारों के बारे में अधिक जानकारी उपलब्ध होगी। ऐसे में अब देखना दिलचस्प है कि नीतीश सरकार बिहार पंचायत चुनाव में क्या-क्या नया बदलाव करती है। Bihar से जुड़े हुए और भी ताजा तरीन वीडियो के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।